नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजय गुरनानी, सीईओ IMFT, और आज आप देखने वाले हैं जबरदस्त वीडियो। दोस्तों, अभी तक आपने सुना होगा किस तरह से customer से बात करनी है, ऑब्जेक्शन हैंडल कैसे करना है। जब भी आप customer को कोई भी प्रोडक्ट समझाते हैं उसके बाद ऑब्जेक्शन आते हैं, लेकिन customer ने अगर प्रोडक्ट समझने से पहले ही उसके मुंह से गाली निकल गई तो ऐसी डिफिकल्ट परिस्थिति में किस प्रकार से उस customer को हैंडल करना चाहिए, आज का यह वीडियो दोस्तों उसी के ऊपर है। यह पूरा वीडियो देखिएगा, टफ से टफ customer को आपको हैंडल करने की इसमें आइडियाज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों, इन आइडियाज के साथ पहले कुछ फंडामेंटल रूल्स मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब भी किसी भी customer को आप डील करते हो, उसके कुछ क्वेश्चंस आते हो या ऑब्जेक्शन आते हो, तो उसके दोस्तों तीन रूल होते हैं। सबसे पहले customer is always right. हाँ, वो गलत बोल रहा है फिर भी वह राइट है। क्यों? क्योंकि जब तक आप उसको राइट नहीं कहेंगे तब तक गाड़ी आगे बढ़ेगी नहीं। तो सबसे पहले आपको अपने आप को समझाना है, customer अगर 1000% गलत बोल रहा है फिर भी वह राइट है, क्योंकि अगर वह राइट है तभी उसके आगे गाड़ी बढ़ेगी। तो यह हुआ रूल नंबर फर्स्ट। उसके बाद दोस्तों, जो भी उसने ऑब्जेक्शन दिया, जो भी बात कही, उसके साथ एग्री होने के साथ-साथ उससे कुछ सवाल पूछे, और सवाल पूछने के बाद जो भी आपका सॉल्यूशन है उसको उसके बिजनेस के साथ, उसकी परिस्थिति के साथ, उसके प्रोफेशन के साथ कनेक्ट करके आप उसको सेटिस्फाइड आंसर दें। यह तीन गोल्डन रूल्स होते हैं कहीं पर भी, सिर्फ बिजनेस में नहीं, आपकी पर्सनल लाइफ में, आपके प्रोफेशनल लाइफ में, आपके बिजनेस में आपको यह तीन रूल काम में आते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं जिस customer के मुंह से गाली निकल गई उसको हमने किस प्रकार से हैंडल किया। यह कुछ साल पहले की बात है जब मैं बैंक इंश्योरेंस में काम करता था। तो दोस्तों, जब बैंक इंश्योरेंस में कोई भी ऑफिसर काम करता है तो कई बार उसको डायरेक्ट क्लाइंट के साथ डील करनी पड़ती है। हमारे साथ भी ऐसा हुआ, एक बैंक मैनेजर ने क्लाइंट का नाम बताया और मुझे कहा कि गुरनानी सर आप जाकर उनको प्रेजेंटेशन दें, बस बाकी मैं देख लूंगा।
सो दोस्तों, जिस प्रकार आप customer से मिलने जाते हैं, कहीं ना कहीं से आपको रेफरेंस रहता है, कहीं ना कहीं से आपके रिलेशंस होते हैं। लेकिन यहाँ पर तो कैसी बात थी, कोई रिलेशन नहीं, customer हमको जानता भी नहीं था। तो जो मेरे साथ दूसरा मार्केटिंग ऑफिशियल था, मैं उनको लेके गया। तो जैसे ही हम customer के वहाँ पर पहुँचे दोस्तों, और मे आई कम इन करके जब बात हुआ, तो customer जैसे ही हमें देखा उसको पता चल गया कि इंश्योरेंस कंपनी वाले हैं, अब प्रोडक्ट बेचेंगे। अब पता नहीं उसके मुँह से सीधी गाली निकल गई। अब आप सोचिए, अगर आपको एज अ प्रोफेशनल customer गाली देता है तो कैसे फीलिंग आएगी? हाँ दोस्तों, दिल पर कांटे चुभ जाते हैं अगर प्रोफेशनल लाइफ में आपको कोई गाली देता है तो। उसके दो रास्ते होते हैं। किसी ने गलत बोला और आप भी गुस्से में आकर उसे कुछ कह दें तो बाजी बिगड़ जाती है। समझदार इंसान हमेशा अपने गुस्से को काबू में रखता है। समझदार इंसान चार बार सोचने के बाद अपने मुँह से शब्द निकालता है। तो दोस्तों, जैसे ही उसके मुँह से गाली निकल गई तो मैंने कहा, सर एक, एक, एक मिनट है आपके पास, सिर्फ सुन लीजिए। तो सुनने से पहले फिर से उसने कहा, मैं क्यों इंश्योरेंस लूँ, क्या बात करते हो, हमें बेवकूफ समझते हो, हम मार्केट में से पैसा उधार लेते हैं, बैंक्स में से पैसे उधार लेते हैं, अपना बिजनेस करते हैं, कितनी मेहनत लगती है, कितनी परेशानियों का सामना करते हैं, और आपका इंश्योरेंस का हम प्रोडक्ट ले, बेवकूफ तो नहीं है, वगैरह वगैरह। फिर से उसके मुँह से गाली निकल गई। राइट? ऐसे में टफ क्लाइंट को किस तरह से कन्विंस करना चाहिए? तो जैसे कि मैंने बताया, सबसे पहला रूल, customer सही बोलता है या गलत बोलता है, customer is always right. तो मैंने उससे कहा, सर आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, मुश्किल से आप कैपिटल है, पैसों का बंदोबस्त करते हैं, मार्केट से पैसे लेते हैं, बैंक से पैसे लेते हैं, लोन्स पर ब्याज भरते हैं, आपको इंश्योरेंस नहीं लेना चाहिए और रियली आपको नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, जैसे ही उसने यह बात सुनी कि उसे इंश्योरेंस नहीं लेना चाहिए, इसका मतलब हम बेचेंगे भी नहीं, धीरे-धीरे उसका जो टेम्परेचर था कम हुआ। उसके बाद उसने बैठने के लिए कहा, तब तक हम खड़े थे। सो दोस्तों, कभी भी ऐसी टफ परिस्थिति आती है तो शांति से काम ले, समझदारी से काम ले, जीत आपकी होगी। आइए देखते हैं फिर क्या हुआ। उसके बाद दोस्तों उसके वहाँ हम बैठे तो जो मेरा साथी था उसने मेरे कान में कुछ कहा।
अब वो शब्द भी बहुत अजीब थे। उसने कहा कि ऐसे कैसे गाली दे सकता है, बेवकूफ है। उसके मुंह से भी कुछ निकला, बट मेरे कान में कहा, वो बोले उसको एक ठोक दूं, क्या समझता है, हमारी भी इज्जत है कि नहीं है। दोस्तों, दो एक्शन और रिएक्शन, एक समझदारी वाला और एक गुस्से वाला। कभी भी customer के वहां पर गुस्सा नहीं करना है, समझदारी और शांति से काम लेना है। क्या उसने हमें गाली दी? क्या उसके मुंह से जो गाली निकली वो हमारे लिए थी? हो सकता है उसका किसी के साथ पहले झगड़ा हुआ हो, हो सकता है उसके घर में कुछ परेशानी हो, हो सकता है उसके बिजनेस में बहुत बड़ी परेशानी चल रही हो, हो सकता है उसकी हेल्थ सही नहीं हो। अगर परिवार में किसी की हेल्थ सही नहीं है तो हो सकता है इंसान के मन में कई सारे विचार चलते हों, उसी वजह से वो गुस्से में आ गया हो और उसके मुंह से कुछ शब्द निकल गए हों, तो ऐसा हो सकता है। उसके बाद दोस्तों जस्ट बातें हुई और मैंने कहा सर आपको इंश्योरेंस लेने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक काम करना है। हम भी गवर्नमेंट जॉब में हैं, इंश्योरेंस समझाना हमारा काम है, राइट, हमारी भी जॉब है सर। आप सिर्फ जो बैंक मैनेजर साहब हैं उनको कहिएगा संजय गुरनानी आया था और प्रोडक्ट समझा के गया, ठीक है। भले आप मत समझो सर, कोई दिक्कत नहीं, आपको लेना नहीं है, समझने का कोई मतलब ही नहीं है, राइट। आप इतना तो कह सकते हैं ना सर, हमारी सैलरी है, हमारी भी जवाबदारियां हैं, ड्यूटीज हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, तो आपको आके समझाना, आपको बताना यह हमारी जिम्मेदारी में आता है। आप सिर्फ बैंक मैनेजर को इतना कहिएगा संजय गुरनानी आया था, उसने प्रोडक्ट समझाया, फिर तो ठीक है। दोस्तों उसके बाद उसने बोला सर पानी पिएंगे? देखिए कैसे धीरे धीरे customer कूल डाउन होता है, क्योंकि उनकी खुद की और ज्यादा परेशानियां हो सकती हैं, उनके बहुत सारे और टेंशन्स चलते हैं माइंड में किसी भी इंसान के। तो सबसे पहले जैसे उसने सुना हमें बेचना नहीं है या उसे खरीदना नहीं है, तो उसने बैठने के लिए कहा। दूसरा हमने सम-, बताया कि आपको प्लान भी नहीं समझाना है, तब उसने पानी के लिए पूछा। उसके बाद दोस्तों उसने पूछा कि सर, अ, चाय कॉफी पिएंगे? जब भी customer पूछता है चाय के लिए तो हमेशा रेस्पेक्टफुली customer को कहें सर वैसे तो चाय पिया हुआ है लेकिन आपके साथ पिएंगे तो और अच्छा लगेगा। इससे क्या होगा, customer को भी अच्छा लगेगा, उसकी रिस्पेक्ट बढ़ती है, उसकी डिग्निटी बढ़ती है। सो दोस्तों चाय आई, तब तक बातचीत चल रही थी और एक मैंने ऐसा सवाल पूछा जिसने इस प्रेजेंटेशन की गेम बदल दी।
और वो सवाल ऐसा उस customer के दिल में चला गया कि हमें पता ही नहीं चला और बड़ी पॉलिसी बिक गई। दोस्तों, customer ने बड़ी पॉलिसी खरीद ली सिर्फ एक सवाल से। क्या है वो सवाल? इस सवाल को बहुत ध्यान से सुनिएगा और लिख के रखिएगा। customer के दिल तक पहुंचने के लिए कई सारे सवाल होते हैं, उसमें से यह एक सवाल है। मैंने कहा, सर आपका जो ये फैक्ट्री है, आपका जो ये बिजनेस है, या जिस प्रकार आपने ये एम्पायर खड़ा किया है, मुझे नहीं लगता कि आपके बाप दादा से आपको पैसे मिले होंगे। दोस्तों, यह सवाल पूछने के बाद मैंने जस्ट खाली ऐसे एक्सप्रेशन दिए कि आपने यह किया कैसे सर। दोस्तों, उसके बाद चाय पर चर्चा की शुरुआत हुई और उसने बताया, मेरे पास चप्पल के पैसे नहीं थे, मेरे पास साइकिल के पैसे नहीं थे, मैं फटे हुए कपड़े पहनता था। वहां से दोस्तों उसने अपनी स्टोरी बताना शुरू की और जो कॉल 5 या 10 मिनट में कंप्लीट होने वाला था, वह कॉल दोस्तों तकरीबन तकरीबन सवा घंटे, तकरीबन तकरीबन 80 मिनट्स वह कॉल चला। उसमें हमने कुछ नहीं किया, हमने तो सिर्फ customer के दिल के साथ कनेक्ट किया। बिजनेस दोस्तों कॉन्टेक्ट्स का काम नहीं होता, बिजनेस होता है customer के दिल के साथ कैसे आप कनेक्ट करते हैं। बीच-बीच में हम पूछते रहे कि सर आपने कैसे किया, वाह जबरदस्त, जोरदार। और वाकई उसने जमीन से लेके शुरुआत की थी और आज कितने करोड़ों रुपए का वो मालिक था। हकीकत में उसकी प्रशंसा तो बनती है, उसने कर दिखाया। दोस्तों, उसके साथ जैसे हम कनेक्ट होते गए, जब यह पूरी मीटिंग कंप्लीट हो गई, तब वह बंदा जो आने के लिए मना कर रहा था, जिसके मुंह से गाली निकल गई, लिफ्ट तक छोड़ने आ गया। जब दोस्तों हम अपनी ऑफिस में पहुंचे, नेक्स्ट डे बैंक से फोन आया कि सर 23 लैक्स रुपीस का जो चेक है वो एक्स वाई जेड बिजनेसमैन का आ गया है और पॉलिसी कंप्लीट करनी है। सोचिए दोस्तों, इसी कॉल पर जब customer के मुंह से गाली निकली थी, हम भी गुस्से में हो जाते, हमारे मुंह से भी अगर कुछ निकल जाता तो किसका नुकसान होता? दोनों का। बिजनेसमैन को इंश्योरेंस नहीं मिलता और इंश्योरेंस कंपनी को प्रीमियम नहीं मिलता। शांति से, समझदारी से जब किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो फायदा सभी का होता है। तो दोस्तों, आपने इस किस्से से क्या सीखा? जो रूल्स मैंने तीन बताए थे, आप इसमें कमेंट कर सकते हैं। और यह स्टोरी आपको कैसे लगी दोस्तों, कमेंट अवश्य कीजिएगा, क्योंकि जिंदगी में हमेशा सीखते रहिए। अगर आपका लर्निंग चालू रहेगा तो आपका अर्निंग चालू रहेगा। एक बार फिर से कहूंगा दोस्तों, जब आपका लर्निंग चालू रहेगा तब आपका अर्निंग चालू रहेगा। दोस्तों, क्या आप रह तो नहीं गए? हमारे चैनल पर 200 से ज्यादा वीडियोस हैं दोस्तों। अगर आप रोज एक वीडियो देखते हैं, रोज एक वीडियो देखते हैं और उसी के साथ उस वीडियो को लाइक करते हैं, अपने साथियों के साथ शेयर करते हैं, तो आपका ज्ञान बढ़ता रहेगा, लर्निंग बढ़ती रहेगी और आपकी अर्निंग बढ़ती रहेगी। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, आधा काम न करें, बेल आइकन दोस्तों अवश्य दबाइएगा ताकि इस प्रकार के लर्निंग वाले वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप अपना बिजनेस, अपना कॉन्फिडेंस, अपनी इनकम बढ़ाते रहें। दोस्तों, एक बार फिर से कहूंगा, आपने इस वीडियो से क्या सीखा कमेंट अवश्य कीजिएगा और आपने अपना कीमती समय निकालकर जो यह वीडियो देखा और हमें मोटिवेट किया, उसके लिए तहे दिल से आपका मैं शुक्रगुजार हूं दोस्तों। धन्यवाद।